Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। अंडे की भुर्जी और ऑमलेट तो हम कई बार बनाते हैं, तो क्यों ना आज कुछ नया ट्राई किया जाए। आज हम बनाएंगे masala egg fry. तो चलिए शुरू करते हैं। Masala egg fry बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में तीन टेबलस्पून तेल गरम कर लेंगे और इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो हमने मीडियम साइज़ की दो प्याज को इस तरह से स्लाइसिस में कट कर लिया है और इसी के साथ हम इसमें बारीक कटी हुई दो छोटी हरी मिर्च ऐड कर देंगे। अगर आप थोड़ा ज़्यादा स्पाइसी रखना चाहते हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा दें। प्याज का कलर लाइट गोल्डन होने तक हमने इसे तेल में फ्राई कर लिया और इस स्टेज पर हम इसमें हाफ टी स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे और एक से डेढ़ मिनट तक इसे भी फ्राई करेंगे। तो अदरक लहसुन को एक से डेढ़ मिनट तक तेल में फ्राई करने के बाद हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो सूखे मसालों में हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून नमक, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर। और इन मसालों का कच्चापन दूर होने तक हम इन मसालों को प्याज के साथ लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भून लेंगे। लो फ्लेम पर प्याज के साथ मसालों को दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और टमाटर के सॉफ्ट होने तक इन्हें फ्राई करेंगे। तो कुछ देर तक तेल में फ्राई करने के बाद जब टमाटर थोड़े सॉफ्ट होने लगे तब हम इसमें एक चौथाई कप पानी ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे और अब हम इसे कवर करके पकाएंगे जब तक कि मसालों की भुनाई अच्छे से ना हो जाए और टमाटर गल ना जाए। तो हमने इसे कवर करके लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए पका लिया है। आप देख सकते हैं कि मसालों की भुनाई अच्छे से हो गई है और इसमें से तेल रिलीज़ होने लगा है और इसी के साथ आप देखेंगे कि टमाटर भी अच्छे से गल गए हैं। तो अब हम इन मसालों की एक लेयर बना देंगे। तो इन मसालों की एक लेयर अच्छे से सेट करने के बाद हम इसमें अंडे ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर पांच अंडों को तोड़ कर ले लिया है और इन अंडों को हमने अच्छे से फेंट लिया है और इन्हें हम पैन में इस तरह ऐड करेंगे ताकि मसाले के ऊपर इसकी एक लेयर अच्छे से सेट हो जाए। तो अभी हम इसे मिलाएंगे नहीं, पहले इसे कवर करके लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए ऐसे ही पकने देंगे।
तो अंडों और मसालों की एक एक लेयर सेट करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर दो मिनट के लिए पका लिया है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अंडों को थोड़े बड़े टुकड़ों में तोड़ लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी भी अंडा थोड़ा कच्चा है। तो अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसे फिर से कवर कर देंगे और तब तक पकाएंगे जब तक अंडा पूरी तरह कुक ना हो जाए। तो हमने इसे लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए और पका लिया है। इसी के साथ हमारा masala egg fry बनकर बिल्कुल तैयार है। और अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे गार्निश करेंगे। गार्निशिंग के लिए आप यहाँ पर हरे धनिए और पुदीने के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं। और इस तरह से आप छोटी हरी मिर्च को सेंटर में से काट कर ऐड कर दें। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करना ना भूलें। फिर मिलेंगे Zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।